दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Tata Steel, Axis Bank, L&T and Nestle India के साथ में पांच ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split, dividend and merger announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ओलाटेक सॉल्यूशंस लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 154 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock bonus को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Nestle इंडिया लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 22,314 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock split एंड डिविडेंड को लेकर रहने वाला है। अब अगर Nestle India stock split and dividend दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करती है तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Tata Steel लिमिटेड। अब आप सभी को पता होगा Tata Steel लिमिटेड का Merger होने जा रहा है। बेसिकली Tata Steel लिमिटेड की जो भी सब्सिडरी कंपनीज हैं उनमें से चार ऐसी सब्सिडरी कंपनीज हैं जो कि स्टॉक मार्केट के ऊपर में लिस्टेड है, जिनमें से Tata Steel long products, tin plate company of India, Tata Metaliks और साथ ही साथ में टीआरएफ लिमिटेड आती हैं। अब ये चारों कंपनीज जो कि Tata Steel की सब्सिडरी कंपनीज हैं, इन चारों कंपनीज को जो है Tata Steel के अंदर में मर्ज कर दिया जाएगा। अगर इन चारों में से किसी भी कंपनीज के स्टॉक्स आपके पास में मौजूद हैं तो एक बारी मैं आपको बता देता हूं आपको Tata Steel के कितने स्टॉक्स यहाँ पे मिलेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जो है यहाँ पे बात कर लेते हैं Tata Steel लॉन्ग प्रोडक्ट्स की। तो अगर आपके पास में Tata Steel लॉन्ग प्रोडक्ट्स के 10 स्टॉक्स हैं तो आपको 10 स्टॉक्स के बदले में 67 Tata Steel के स्टॉक्स यहाँ पे प्रोवाइड करे जाएंगे। यानी कि हर 10 स्टॉक्स के बदले में आपको 67 Tata Steel के स्टॉक्स मिलेंगे अगर आप Tata Steel लॉन्ग प्रोडक्ट्स को होल्ड करते हो। वहीं अगर हम बात करें tin plate company of India की, तो टिन प्लेट कंपनी के हर 10 स्टॉक्स के बदले में आपको 33 यानी कि 33 Tata Steel के स्टॉक्स दिए जाएंगे। वहीं अगर हम टाटा मेटालिक्स की बात करें तो हर 10 टाटा मेटालिक्स के स्टॉक्स के बदले में आपको 79 Tata Steel के स्टॉक्स दिए जाएंगे। और अगर हम टीआरएफ लिमिटेड की बात करें तो हर 10 टीआरएफ लिमिटेड के स्टॉक्स के बदले में आपको 17 Tata Steel के स्टॉक्स प्रोवाइड करे जाएंगे। तो ये कुछ रेशियोज निकल के आए हैं। अगर आपके पास में इन चारों में से किसी भी कंपनी के स्टॉक्स मौजूद हैं तो इस बदले में इस रेशियो के अंदर में जो है आपको Tata Steel के स्टॉक्स प्रोवाइड करे जाएंगे। और Tata Steel के Merger की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। अब कंपनी जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है L&T फाइनेंस होल्डिंग। अब L&T फाइनेंस होल्डिंग से लेकर के काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली LKP सिक्योरिटीज करके जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, तो LKP सिक्योरिटीज ने जो है L&T फाइनेंस होल्डिंग के स्टॉक के ऊपर में एक बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वो 145 रुपीस का दिया है। करंटली अगर आप चेक करते हो तो L&T फाइनेंस होल्डिंग का जो स्टॉक प्राइस है वो 133 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। तो लगभग 133 रुपीस से लेकर के 145 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे LKP सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है।
L&T finance holdings के स्टॉक के अंदर में। और साथ ही साथ में एलकेपी सिक्योरिटीज ने जो है स्टॉप लॉस भी अपडेट किया है वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। तो अगर आप यहाँ पे L&T finance holdings को बाय करते हो तो आपका स्टॉप लॉस one hundred and twenty five rupees के ऊपर में रहेगा। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Axis Bank लिमिटेड। अब Axis Bank की तरफ से भी एक काफी बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है। बेसिकली इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार Axis Bank के ऊपर में एक बाइंग रिकमेंडेशन शेयर किया गया है और जो टारगेट प्राइस दिया है वो वन थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज का दिया है। करंटली अगर आप चेक करते हो तो Axis Bank का जो स्टॉक प्राइस है वो वन थाउजेंड थर्टी सिक्स रुपीस के ऊपर में चल रहा है। तो लगभग वन थाउजेंड थर्टी सिक्स रुपीस से लेके इलेवन हंड्रेड रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे इकोनॉमिक टाइम्स एक्सपेक्ट करके चल रहा है Axis Bank के स्टॉक के अंदर में। साथ ही साथ में इन्होंने स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है वन थाउजेंड रुपीस का, तो प्रॉपर यहाँ पे एक बाइंग ट्रेड बना के दिया है। इन सब चीजों के ऊपर में आप नजर बना के रखिएगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही पांच स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split, dividend and merger announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.